हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. तो आज के हम इस वीडियो में करने वाले हैं क्लास एट्थ मैथ का assignment part five. Part five में हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर टू के एक्सपांड का क्वेश्चन नंबर थ्री से, ठीक है? क्योंकि हम लोगों ने पार्ट फोर में हम लोगों ने एक्सपांड के क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू तक कर लिया है। तो ना अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर से, ठीक है? क्वेश्चन नंबर थ्री में आपका क्वेश्चन है six M N minus five C और नेक्स्ट ब्रैकेट में है six M N plus seven C, और इसका मैं आपको सॉल्यूशन भी दिखा दे रही। ये रहा आपका सॉल्यूशन। ये आपका क्वेश्चन है six M N minus five C six M N plus C seven C, ठीक है। आपको क्या करना है, सिक्स एम एन को सेकेंड ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई करना है, फिर फाइव सी को माइनस फाइव सी को सेकेंड ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई करना है। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ सिक्स एम एन को सेकंड ब्रैकेट के साथ इस तरह से ब्रैकेट में पुट कर देना है। उसी तरह से five C minus five C six M N plus seven C, इस तरह से आपको पुट कर देना है और इसके बाद आपको सॉल्व करना है, ठीक है। Six M N multiply by six M N, six six होता है थर्टी सिक्स, दो बार एम है इसलिए एम स्क्वायर, दो बार एन है इसलिए एन स्क्वायर, प्लस करना है। सिक्स सेवन जा होता है फोर्टी टू, फोर्टी टू हो गया। ये रहा एम एन और सेवन सी है इसलिए यहाँ पे आ गया एम एन सी, तीनों आ जाएंगे, ठीक है। माइनस लेना है five C into six M N, five six जा होता है थर्टी, थर्टी लिखना है एम एन और सी, ठीक है। प्लस करना है सेवन फाइव जा होता है थर्टी फाइव और दो बार सी है इसलिए सी स्क्वायर। इतना लिखने के बाद आपको लाइक टर्म को प्लस या माइनस करना है। सबसे पहले six M N six M square N square, और ये यहाँ पे एम स्क्वायर और एन स्क्वायर कहीं पे भी वेरियल नहीं दिख, वेरिएबल नहीं दिख रहा है, इसलिए six thirty six M square और एन स्क्वायर को एज इट इज रहने देंगे। एम एन सी और ये रहा एम एन सी, इन दोनों को हमको प्लस माइनस होता है हमारा माइनस, लेकिन साइन बड़े की आएगी यानी प्लस की आएगी और हम लोग करेंगे minus. Forty two minus thirty होता है हमारा ट्वेल्व, और एम एन सी और एम एन सी को हम लोग M twelve M N C ही लिखेंगे, ठीक है। माइनस की साइन लगानी है, थर्टी फाइव सी स्क्वायर है और पूरे वेरिएबल में सी स्क्वायर नहीं एक ही है, थर्टी फाइव सी स्क्वायर, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे साइन के साथ कोई भी नंबर रखना है, तो minus thirty five C square, यही आपका आंसर है। इसी तरह से आपको क्वेश्चन नंबर फोर भी करना है। क्वेश्चन आप लोग का eleven x minus six A B और नेक्स्ट ब्रैकेट में है eleven x plus five A B.
इलेवन एक्स को आपको सेकेंड ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई करना है, देन सिक्स ए बी को भी आपको सेकेंड ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई करना है और आपको उसकी जगह पे पुट कर देना है। इलेवन एक्स को आपको सेकेंड ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई करना है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देंगे। उसी तरह से माइनस सिक्स ए बी को भी आपको सेकंड ब्रैकेट को मल्टी सेकंड ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करना है, तो वो भी हम लोग कर दिए। इस तरह से आपको लिखने के बाद आपको इसको सॉल्व करना है। Eleven x into eleven x, सबसे पहले इलेवन इंटू इलेवन होता है वन ट्वेंटी वन, दो बार एक्स इसलिए एक्स स्क्वायर प्लस करना है। इलेवन इंटू फाइव होता है हमारा फिफ्टी फाइव, ए बी और एक्स, ये रहा हमारा एक्स और ये रहा ए बी। तो वेरिएबल को हम लोग को कुछ नहीं करना है, बस वैसे ही रख देना है ए बी और एक्स। देन यहाँ पे ये वाला टर्म सॉल्व करना है, सिक्स इंटू इलेवन होता है sixty six, x A B हो गया, माइनस है तो माइनस लगा दिया, प्लस है तो यहाँ पे हम लोगों ने प्लस माइनस होता है हमारा माइनस, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे माइनस लगाया है। माइनस लगाने के बाद फाइव सिक्स होता है हमारा थर्टी, दो बार ए है इसलिए ए स्क्वायर, दो बार बी है इसलिए B square, thirty A square B square. फिर इसके बाद आपको सेम जो लाइक टर्म्स है उसको प्लस या माइनस करना है। तो one twenty one x square, x square यहाँ पे आपको कहीं और नहीं दिखेगा, वेरिएबल सेम होना चाहिए, तो इसलिए अगर वेरिएबल सेम नहीं है तो आपको एज इट इज़ उसको रख देना है। तो one twenty one x square, यहाँ पे प्लस और माइनस, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स ए बी और एक्स ए बी, ये दोनों के वेरिएबल सेम है, इसलिए हम लोग इसको क्या करेंगे, प्लस माइनस होता है हमारा माइनस। फ्रेंड्स आप लोग हमेशा याद रखना, minus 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 plus होता है, प्लस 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 होता है, प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस प्लस माइनस सॉरी हाँ माइनस प्लस माइनस होता है। ये साइन आप लोग हमेशा याद रखना, उसी के बेस पे सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको दिया गया है प्लस माइनस, प्लस माइनस होता है, प्लस माइनस होता है हमेशा माइनस, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे माइनस करेंगे, लेकिन साइन बड़े की आएगी और 66 बड़ा है उसके आगे साइन माइनस के, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे माइनस लगाया है। आपको माइनस करना है, 66 माइनस फिफ्टी फाइव होता है 11 और एक्स ए बी है तो एक्स ए बी को एज इट इज़ रख देना है, माइनस लिखना है, यहाँ पे माइनस है तो thirty A thirty A square और बी स्क्वायर, ऐसा ए स्क्वायर और बी स्क्वायर आपको इस वेरिएबल इस पूरे नंबर में कहीं आपको ए स्क्वायर बी स्क्वायर जैसा कोई भी वेरिएबल दिख रहा है नहीं, तो आपको एज इट इज़ रहने देना है, ठीक है। और ये रहा आपका आंसर। नेक्स्ट अब आपका आता है सिंप्लीफाई। सिंप्लीफाई में ये रहा आपका, सिंप्लीफाई में आपके भी चार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर वन, ब्रैकेट में टू ए प्लस थ्री का whole square minus two A minus three का होल स्क्वायर। ये आप ध्यान से समझिए, इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है, बस आइडेंटिटी लगानी है और आपको इसमें पुट करना है वो नंबर, आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन आप लोग का टू ए प्लस थ्री का whole square minus two A minus three का होल स्क्वायर, ये आपका क्वेश्चन है। आपकी आइडेंटिटी क्या लगेगी, याद करो, ए प्लस बी का अगर होल स्क्वायर हो तो उसकी आइडेंटिटी क्या लगती है, हाँ, A square plus two A B plus B square. अगर ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो तो, तो A square minus two A B plus B square, ये आपको पता है। फिर आपको इसी तरह से आपको लिखना है, फर्स्ट ब्रैकेट में प्लस है, सेकंड ब्रैकेट में माइनस है, आपको पुट कर देना है। A square, A plus B का होल स्क्वायर हो तो A square plus B plus two A B plus B square, उसी तरह से आपको पुट करना है। ये हमारा ए स्क्वायर, ये है हमारा बी स्क्वायर। कैसे पुट करोगे, ए स्क्वायर, ये हो गया हमारा ए स्क्वायर, प्लस करना है टू करके, ये ए टू ए, और नेक्स्ट ब्रैकेट में आपको क्या करना है, थ्री, इस तरह से लिखना है। इसका प्लस की साइन लगानी है और बी स्क्वायर होता है हमारा थ्री, और ये हो गया हमारा बी स्क्वायर, ठीक है, इतना लिखना है। इसके बाद आपको माइनस लगाना है और इससे भी आपको इसी तरह से साइन के पुट कर देना है। आपको इसको टू ए को आपको ए मानना है, थ्री को आपको बी मानना है और टू ए बी को आपको मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। आपको इस तरह से लिख देना है पूरा और इसके बाद आपको इससे सॉल्व करना है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम एक बार आपको वापस से समझा देंगे, ठीक है, सॉल्व करके। तो यहाँ पे आपको फिलहाल में इसे समझ लीजिए, यहाँ पे आपको फर्स्ट टर्म को इस तरह से एक्सप्रेस करके लिखना है, फिर सेकंड टर्म को भी आपको उसी फॉर्मूले के हिसाब से लिखना है, वही आइडेंटिटी लगा के। इसके बाद आपको इसको सॉल्व करना है। Two A square, two A square का मतलब क्या होता है, टू टू जा होता है हमारा four A, four A square plus लगाना है two into two A plus three, two three जा होता है हमारा सिक्स और सिक्स टू जा होता है हमारा ट्वेल्व, इसलिए यहाँ पे आपका आंसर आएगा ट्वेल्व ए। प्लस करना है, थ्री का स्क्वायर है, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन, नाइन करना है, फिर माइनस लगाना है, फिर टू ए का स्क्वायर यानी फोर ए स्क्वायर, फिर इसके बाद आपको वापस से सॉल्व करना है two into two A minus three, two three जा होता है आपका सिक्स, सिक्स टू जा होता है ट्वेल्व, ट्वेल्व ए प्लस करना है, प्लस माइनस होता है आपका यहाँ पे माइनस, माइनस करना है और थ्री का स्क्वायर यानी नाइन, ये आपका आंसर है। इसके बाद आपको इसको कट कर देना है, जो भी आपको सेम सेम लगे वो आपको कट कर देना है। फिर एक और बात, अगर आपका कोई भी नंबर या वेरिएबल सेम हो, अगर वो प्लस माइनस में हो तो वो आप काट सकते हो, अगर वो प्लस प्लस में हो या माइनस माइनस में हो तो आप उसको नहीं काट सकते। जैसे कि यहाँ पे फोर ए स्क्वायर और माइनस फोर ए स्क्वायर, तो ये कट गया।
प्लस नाइन और माइनस नाइन कट गया, बचा क्या? Plus twelve a plus twelve a, ये दोनों ही प्लस प्लस में है इसलिए ये नहीं कटा है। ट्वेल्व ट्वेल्व जा, यहाँ पे आता है आपका twelve into twelve, twelve plus twelve होता है आपका ट्वेंटी फोर और ए आएगा ट्वेंटी फोर ए, ये आपका आंसर आएगा। इसी तरह से फ्रेंड्स आपका सेकंड नंबर में भी यही है, आपको आइडेंटिटी लगानी है और उसको सॉल्व करना है। क्वेश्चन है थ्री एक्स माइनस फोर और नेक्स्ट में three x plus four plus sixteen. आप लोग को एक आइडेंटिटी याद है, ए प्लस बी और ए माइनस बी हो तो यानी कि होता है A square minus B square हो तो ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है। उसी तरह से मान लीजिए ये आपका ए है और ये आपका बी है, थ्री एक्स आपका ए है और थ्री एक्स आपका फोर आपका बी है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, थ्री एक्स सॉरी यहाँ पे आपको लिखना है three x square minus four square. इस तरह से अब आपको इसको सॉल्व करना है। थ्री एक्स स्क्वायर, स्क्वायर मतलब थ्री थ्री जा होता है हमारा nine, nine x square minus करना है फोर फोर जा सिक्सटीन और प्लस सिक्सटीन, तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा प्लस सिक्सटीन और माइनस सिक्सटीन कट गया, बचा क्या नाइन एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे आपका आंसर नाइन एक्स स्क्वायर आ गया। ये लास्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ पे आपका क्वेश्चन है x square plus y square, next bracket में x plus y x minus y plus y raise to four. फिर यहाँ पे आपका क्वेश्चन, यहाँ पे आपको इस तरह से आंसर में लिखना है। सबसे पहले एक बार आपको प्लस करना है, एक बार आपको माइनस करना है, तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई और इसके बाद आपको minus x square minus y और then आपको प्लस वाई फोर लिखना है। फिर आपको इसको सॉल्व करना है, ये टर्म को एक्स स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई करना है, देन वाई स्क्वायर को वापस ये टर्म को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इस एक्स स्क्वायर को सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई करना है, फिर वाई स्क्वायर को सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई करना है और ये प्लस वाई फोर आपको लास्ट में एज इट इज रहने देना है, ठीक है। फिर आपको इस तरह से लिखना है, यहाँ पे टू एक्स को सेकंड टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे तो x square minus y square, उसी तरह से आपको एक्स इस तरह से आपको लिख देना है और लास्ट में प्लस वाई फोर लिखना है। देन आपको इसको सॉल्व करना है। एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर होता है x raise to four, two plus two होता है हमारा फोर, बेस सेम हो तो पावर का एडिशन होता है, तो एक्स रेस टू फोर हो गया। एक्स स्क्वायर और फिर देन आपको क्या करना है, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर इसको मल्टीप्लाई करना है। साइन माइनस है तो माइनस ही रहने दो, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर हो गया। इसका प्लस करना है, वाई स्क्वायर और एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करना है, तो यानी क्या हुआ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है, प्लस है तो प्लस कर दिया हम लोगों ने, माइनस करना है वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर हो गया हमारा y raise to four, plus है तो प्लस करना है वाई रेस टू फोर।
देन आपको जो भी सेम लग रहा है उसको आपको काट देना है, ठीक है। यहाँ पे माइनस एक्स वाई स्क्वायर है और यहाँ पे प्लस एक्स वाई स्क्वायर है, तो ये दोनों कट गया। यहाँ पे माइनस वाई स्क्वायर है, सॉरी यहाँ पे minus y raise to four है और यहाँ पे plus y raise to four है, तो ये कट गया। बचा क्या, एक्स रेस टू फोर, और यही आपका आंसर रहेगा। फ्रेंड्स एक बात याद रखना, नंबर तभी कटेंगे जब आपका एक टर्म प्लस में हो और दूसरा टर्म माइनस में, या फिर माइनस में और प्लस में। अगर वो एक टर्म प्लस में और माइनस में हो या फिर माइनस में और प्लस में हो तो ही वो कटेगा। अगर वो माइनस माइनस में हो या फिर प्लस प्लस में हो तो वो टर्म्स नहीं कटेगा, ठीक है। तो अगर आपको ये पूरा समझ में आ गया तो हमें कमेंट कीजिए, हाँ। अगर नहीं समझ में आया तो आप हमें नो में कमेंट कीजिए, हम आपको समझा देंगे वापस से, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे, पार्ट सिक्स में, चैप्टर नंबर इलेवन से, ठीक है। मिलते हैं में, जय हिंद जय भारत।